नमस्कार मित्रों, भाद्र महीने में श्री कृष्ण जन्माष्टमी से अगले दिन नवमी को गोगा नवमी मनाई जाती है। गोगा जी राजस्थान के लोक देवता हैं, जिन्हें इस दिन श्री जहार वीर गोगा जी का जन्म उत्सव बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। राजस्थान के हनुमानगढ़ ज़िले के एक शहर में गोगा मेड़ी है, जहाँ भादो शुक्ल पक्षी नौमी को गोगा जी देवता का मेला लगता है। राजस्थान के अलावा पंजाब, हरियाणा में भी इस त्यौहार को बड़ी ही विश्वास और श्रद्धा के साथ मनाया जाता है। गोगा जी महाराज की पूजा करने से सर्प दंश का खतरा नहीं रहता। गोगा देवता को सांपों का देवता माना जाता है। इस दिन नागों की पूजा की जाती है। मान्यता है कि पूजा स्थल की मिट्टी को घर में रखने से सर्प भय से मुक्ति मिलती है। जन जन में गोगा महाराज के प्रति अत्यंत श्रद्धा है। गोगा देवता की मूर्ति को मिट्टी से या दीवार पर लगाया जाता है। साथ में एक घोड़े की तस्वीर भी बनाई जाती है। रोली, चावल, पुष्प, गंगा जल आदि से पूजा की जाती है। खीर, चूरमा, गुलगुले का प्रसाद भोग में लगाया जाता है। मित्रों, गोगा नवमी की कथा भी आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। गोगा नवमी की कथा इस प्रकार है। एक साहूकार था, उसके सात बेटे, सात बहुएं थी। सातों खेत से कच्ची मिट्टी लेने गई। मिट्टी में से एक सांप निकला। सारी देवरानी जेठानी सांप को मारने लगी। छोटी बहू ने मना कर दिया। उसने कहा, इस सांप को मैं अपने धर्म का भाई बना लेती हूँ। पीहर में बाप और बाबरी में सांप। तब सारी जेठानी बोली कि कल इसका खेत से लकड़ियाँ लाने का नंबर है, सो सांप को उसी तरफ़ भेज देते हैं, वहाँ पर सांप निकलेगा, इसको काट खाएगा। दूसरे दिन छोटी बहू खेत से लकड़ियाँ लाने गई, वहाँ पर सांप बैठा था। सांप ने उसे देखकर फुफकार भरी। छोटी बहू बोली, भैया राम राम। तो सांप बोला कि तूने मुझे भाई बोला है, मैं तुम्हें नहीं डसूँगा। छोटी बहू बोली, आप तो मेरे आज से धर्म के भाई हो गए, आप मेरे को कैसे डस सकते हो? कहा कि जियो नाग नंगोलिया, जियो बांसुकी नाग, जिन मेरो लाड लडायो नेवर घाली पाँव। तब सांप उसको नेवर, एक प्रकार का पैर का जेवर देकर चला जाता है। छोटी बहू नेवर पहनकर घर आई। तब सारी जेठानियाँ बोली, इसको तो सांप ने डसा नहीं। थोड़ी देर बाद सांप उसको लेने आया, बोला, मेरी बहन को मेरे साथ भेज दो। सब जेठानियाँ बोली, पीहर होते हुए भी अपना भाई तो कभी लेने नहीं आया, इसके पीहर नहीं है तब भी धर्म का भाई इसको लेने आया है।
फिर इसको तैयार करके मेहंदी लगाकर भेज दिया। दोनों रास्ते में चले। एक जगह उनको खून की नदी बहती मिली। एक छोटी बहू बोली, मैं इसे कैसे पार करूं? तब भाई बोला, मेरी पूंछ पकड़ लो। जैसे ही वह चलने लगे वैसे ही खून की नदी दूध की हो गई। फिर घर आते ही पीहर में सब उसके लाड प्यार करने लगे। काफ़ी दिन रहते हुए एक दिन सांप की माँ बोली, मैं बाहर जा रही हूँ, तुम अपने छोटे छोटे सांप भाइयों को दूध ठंडा करके दे देना। उसने अपने भाइयों को गरम गरम दूध पिला दिया, जिससे उनके फन जल गए। एक दिन वह अपनी पड़ोसन से लड़ाई कर रही थी, तब किसी बात पर बोली, मेरे सभी भाइयों की सौगन भाइयों ने सुन लिया, अपनी माँ को बोल दिया, बहुत दिन हो गए, बहन को ससुराल भेज देना चाहिए। तब उसको सबने बहुत सारा धन देकर ससुराल भेज दिया। उसकी ताई चाची बोली, भाइयों ने तेरा लाड प्यार तो बहुत किया, तेरे को छह कमरों की ताली तो दे दी, लेकिन सातवें कमरे की ताली नहीं दी। तब उसने अपने धर्म के भाई को कहा, मुझे सातवें कमरे की ताली क्यों नहीं दी? वह बोले, सातवें कमरे की ताली मत लेना, नहीं तो पछताओगी। पर वह जिद में आकर बोली, मुझे ताली देनी पड़ेगी। तब उसको ताली दे दी। कमरा खोला, देखा एक बूढ़ा अजगर बैठा है। अजगर ने उसको देखते ही जोर से फुंकार मारी। तब उसने कहा, बाबू जी राम राम। अजगर ने कहा, तुमने राम राम कह दिया, नहीं तो मैं तुझे डस लेता। वह बोली, अब तो मेरे धर्म के पिता हुए, मेरे को कैसे डस सकते हो? तब वह बोला, जियो नाग नंगोलियो, जियो बासुकी नाग, जिन मेरो लाड लड़ाया नौ करोड़ का हार। तब अजगर ने अपना हार निकाल कर उसको दे दिया। बहुत सारा धन दौलत लेकर वापस ससुराल आई। उसकी सारी जिठानियाँ कहने लगी, पीहर में तो भाई बाप होते हुए भी अपने को कोई इतना धन नहीं देता, इसके पीहर नहीं है तब भी इतना धन मिला। दूसरे दिन उसके बच्चे खेलते खेलते बोरियों में से अनाज को बिखेर रहे थे, तो उसकी ताइयों ने बच्चों को बोल मारा कि तेरे नाना मामा तो सांप संपोले हैं, यह बात सुन रहे होंगे, देख रहे होंगे, मैं तुम्हें चांदी की अनाज की बोरियां मंगवा देंगे, आप हमारा अनाज मत खराब करो। इस बात को बच्चों ने अपनी माँ को जाकर बोला। तब सांप जो उसके धर्म का भाई था, बच्चों की बात सुन ली। दूसरे दिन बच्चे उनकी झाड़ू को बिखेर रहे थे। फिर एक ताई ने बोल मारा, आपके तो सांप और संपोलियाँ मामा और नाना हैं, सोना चांदी की झाड़ू दे देंगे। बाकी ताइयों ने बोला कि इनको बोल मत मारो, जैसे ही बोल मारते हैं उनके घर में वही सामान आ जाता है। राजा को जाकर शिकायत की। तब सारी ताइयों ने राजा के पास जाकर शिकायत की, हमारी देवरानी के नौ करोड़ का हार है, वह ऐसी औरत नहीं है, उसे नहीं यह हार तो रानी के पास होना चाहिए।
राजा ने साहूकार के बेटे की बहू को बुलाया और कहा कि यह हार मेरी रानी को दे दो। उसने हार निकालकर रानी को दे दिया। अपने मन ही मन बोली, मेरे गले में रहे तो हार, रानी के गले में रहे तो नाग हो जाए। तब वह हार देकर जाने लगी। उधर रानी के गले में हार पहनते ही वह सांप बन गया। रानी को काट खाया। तब रानी चिल्लाई, बेटे की बहू को बुलाया ताकि वह हार ले ले। जादू टोना करके चली गई है। राजा ने उसको बुलाया, तेरे मेरी रानी के ऊपर क्या जादू टोना किया है? तुम ये हार जल्दी से वापस निकालो। उसने कहा, मैंने तो कुछ नहीं किया, मेरा पीहर नहीं था, सो मैंने सांप देवता को अपना भाई बनाया, उन्होंने ही मुझे यह हार दिया था था। तब राजा ने कहा, यह वापस ले लो। राजा ने एक अपने पास से और दिया। फिर जेठानियाँ बोली, राजा रानी से भी नहीं डरती। फिर उन्होंने अपने पति को आग लगा दी। फिर उस फिर जेठानियों ने उसके पति को कान भर दिए, तुम्हारी बीबी तो जहाँ जाती है वहीं से धन लेकर आती है, तुम इससे पूछते क्यों नहीं कि वह कहाँ जाती है, कहाँ से क्या लाती है। इस तरह से वह पति भी उनकी आग बुझाई में आ गया। उसने अपने पत्नी को बहुत मारा, बहुत गालियां दी और कहा, तू कहाँ से यह सब सामान लेकर आती है? तब उसने कहा, मैंने तो सांप को अपना भाई बनाया है, सांप देवता ने ही मुझे इतना सारा धन दिया है। उसके बाद उसके पति ने पूरे गांव में घोषणा करा दी कि सभी नाग पंचमी गोगा नवमी को ठंडी रोटी मत खाना, इस दिन हमारे यहाँ विशाल भोज की व्यवस्था होगी। इस प्रकार नागपंचमी गोगा नवमी के दिन उसके पति ने पूरे गांव में भोजन कराया, नागों की पूजा की। तभी से यह व्रत और यह पूजा की जाती है। मित्रों, यदि आपको भी यह कहानी अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। हे नाग देवता, जैसा उस साहूकार की बहू को पीहर दिया वैसा सबको देना। कहानी को कहते सुनते हुंकारा भरते सारे परिवार को देना। इसके पश्चात विनायक जी की कहानी भी जरूर सुननी चाहिए।
विनायक जी की कहानी का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है मित्रों, तो please like share and subscribe. कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।